सो हेलो गाइज, यहाँ पर फाइनली आज इंडिया में फिर से कुछ और नए डिवाइस को आज Miui 13 के अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुके हैं। और गाइज यहाँ पर अगर अगर आपके पास Redmi Note 9 series का डिवाइस है, Redmi Note 10 series का डिवाइस है, तो यहाँ पर भी Miui 13 का अपडेट मिलना स्टार्ट हो चुका है। कौन से वो डिवाइस है, आप लोग कैसे अपडेट कर सकते हो और कुछ पोको सीरीज के डिवाइस को अपडेट देखने के लिए मिला है, तो इसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। तो बस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ऑल पे पिक कर देना है। यहाँ पर बात करते हैं अपडेट के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे Redmi 8 Dual के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर Redmi 8 Dual के लिए न्यू अपडेट आप लोगों को कब तक देखने के लिए मिल सकता है, कौन सा बिल्ड नंबर हो सकता है, तो उसके ऊपर मैंने आज ही वीडियो बना दी है, तो आप लोगों को चैनल पर देखने के लिए मिल जाएगी, जाकर चेक कर लो। और यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट वगैरह निकल के आया था, Redmi 8 Dual के लिए एक न्यू अपडेट मिला है उसका। अब यहाँ पर ये जो अपडेट है क्या फेक है या फिर ओरिजिनल, तो इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो में बता दिया, तो वो वीडियो जाकर चेक कर लो, वहां पर आप लोगों को पता चल जाएगा आप लोगों के लिए न्यू अपडेट कौन सा होगा, कब तक मिल जाएगा। अब नेक्स्ट डिवाइस की बात करते हैं, तो अगर यहाँ पर आपके पास Redmi Note 10 Pro Max का डिवाइस है, तो गाइज यहाँ पर finally Redmi Note 10 Pro Max के लिए Miui 13.0.3.0 का अपडेट फिर से पब्लिकली रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ गाइज, यहाँ पर ये अपडेट इंडिया में रिलीज किया गया Redmi Note 10 Pro Pro Max के लिए। यहाँ पर जिनके पास Redmi Note 10 Pro Pro Max का डिवाइस देखने के लिए मिलता है, तो ये जो अपडेट पहले कुछ यूजर को देखने के लिए मिला था, पब्लिकली कुछ यूजर को मिला था, लेकिन यहाँ पर फिर से काफी सारे यूजर को ये अपडेट देखने के लिए मिला है। यहाँ पर मिलता है मार्च 22 का latest security patch update, Miui 13.0.3.0 का बिल्ड नंबर 320 MB की साइज है। और यहाँ पर ये Miui 13 का सेकंड अपडेट मिलता है Redmi Note 10 Pro Pro Max के लिए। अब आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोग को ये अपडेट मिला या फिर नहीं, और यहाँ पर नहीं मिला तो इसकी लिंक्स दे दिए मैंने अपने इस TELEGRAM CHANNEL पर, तो लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, फटाफट से जाकर ज्वाइन कर लो ग्रुप चैनल को। यहाँ से आप लोग मैनुअली अपडेट कर सकते हो एनी टाइम अगर आपको पब्लिकली अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है तो। इसके अलावा आप लोग को अपडेट के बाद कौन से चेंजेस देखने के मिले, कोई बग्स वगैरह मिले हैं या फिर नहीं, कमेंट करके बता सकते हो। तो अगर बात करूँ पोको M2 के बारे में, क्योंकि गाइस यहाँ पर Poco M2, Poco M2 reloaded, यहाँ पर इनके लिए भी फाइनली एक न्यू अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। जैसे कि स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो Miui 12.5.6.0 का जो अपडेट ये पब्लिकली रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ गाइस, पहले कुछ पायलट यूजर को मिला था, फिर यहाँ पर कल पार्शियल रिलीज किया गया था और आज यहाँ पर इसको पब्लिकली रोल आउट कर दिया गया। यानी कि इंडिया में जिनके पास पोको M2 का डिवाइस है तो आप लोग चेक करो, आपकी डिवाइस में भी सॉफ्टवेयर अपडेट में अगर आप लोग जाकर जाकर चेक करोगे तो आपको भी एक न्यू अपडेट देखने के लिए मिला होगा, जिसमें बिल्ड नंबर मिलता है Miui 12.5.6.0 का लेटेस्ट बिल्ड नंबर देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर मिलता है 308 MB की साइज और यहाँ पर मिलता है आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच अपडेट जो कि अप्रैल 22 का। और ये यहाँ पर ये अपडेट आज काफ़ी यूजर को देखने के लिए मिला, आप लोग ऊपर टाइम भी देख सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग चेक करो जिनके पास पोको M2 का डिवाइस है, फटाफट से जाकर चेक करो, कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोग को अपडेट मिला या फिर नहीं। इसकी लिंक्स भी दे दिए TELEGRAM CHANNEL पर, तो आप लोग चाहे तो मैनुअली अपडेट कर सकते हो। TELEGRAM CHANNEL को भी जरूर ज्वाइन कर लेना।
इसके अलावा Mi 11X India में अगर आपके पास Mi 11X का डिवाइस है तो गाइज यहाँ पर फाइनली जिनको अभी तक Miui 13 update नहीं मिला था तो अब उनके लिए भी फाइनली Miui 13 का अपडेट फिर से मिलना स्टार्ट हो चुका है। यानी कि यार आप लोग को बता दूं ये अपडेट लगभग लगभग आप सभी यूजर को मिलना स्टार्ट हो चुका है। Miui 13.0.4.0 का update three point one G B की साइज है और ये अपडेट लगभग सभी यूजर को मिलना स्टार्ट हो चुका है Mi 11X में। आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताना क्या आप लोग को ये अपडेट मिला है या फिर नहीं। नहीं मिला तो आप लोग यहाँ से मैनुअली अपडेट कर सकते हो, लिंक मैंने कब की यहाँ पर प्रोवाइड करा दी है। बट अपडेट के बाद आप लोगों को कोई बग्स वगैरह मिलते हैं या फिर नहीं, आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बता सकते हो। इसके अलावा Redmi 9A के लिए गाइज यहाँ पर इंडिया में आज एक new security update roll out होना स्टार्ट हो चुका है। जैसे कि स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो Miui 12.0.23.0 का एक न्यू बिल्ड नंबर का अपडेट रिलीज किया गया और ये अपडेट अभी पायलट यूजर को मिला है, सभी यूजर को नहीं मिला। लेकिन यार एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा बुरी है कि यहाँ पर सभी डिवाइसों में Miui 13 update मिल रही है, but Miui 12.5 enhance edition update, Android 11 update अभी तक Redmi 9A के लिए रिलीज नहीं हुआ। यहाँ पर वो अपडेट रिलीज होना चाहिए था, बट उसकी जगह पे एक न्यू सिक्योरिटी अपडेट रिलीज किया गया, वो भी एंड्रॉइड 10 के ऊपर। तो यार ये थोड़ी सी अजीब चीज़ है। यहाँ पर Redmi 9A का डिवाइस जिनके पास इंडियन वेरिएंट का डिवाइस है, आप लोग चेक करो, शायद आप लोग को अपडेट मिल जाए। अगर नहीं मिला तो वेट करो, फिर से मिलना स्टार्ट हो जाएगा छः या सात दिन में। इसके अलावा यहाँ पर इंडिया में जिनके पास Redmi Note 9 Pro का डिवाइस है, तो फाइनली गाइस यहाँ पर इंडिया में भी अब Redmi Note 9 Pro के लिए new security update roll out होना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर एक दो दिन पहले कुछ ग्लोबल साइड में रिलीज हो गया था और मैंने आपको बताया था कि यही बिल्ड नंबर का अपडेट आपको इंडिया में भी मिलने वाला है बहुत ही जल्द। और फाइनली यहाँ पर आज Redmi Note 9 Pro के लिए इंडियन वेरिएंट के लिए Miui 12.5.5.0 का एक new security update roll out होना स्टार्ट हो चुका है। 351 MB की साइज देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर मिलता है आपको लेटेस्ट मार्च 22 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच अपडेट। अब ये जो अपडेट है सभी यूजर को नहीं मिला है, सिर्फ पायलट यूजर को मिला है, तो आप लोग इसको ना ही मैनुअली अपडेट कर सकते हो। बट अगर आप लोग अभी चेक कर लोगे तो शायद आपको अपडेट देखने के लिए मिल जाए। अगर नहीं मिलता है तो सात से आठ दिन का वेट करना पड़ेगा। बाकी यहाँ पर जैसे सभी यूजर का अपडेट मिलना स्टार्ट होगा तो मैं आपको वीडियो के जरिए बता दूंगा। इसके अलावा गाइस यहाँ पर Poco X4 Pro का डिवाइस जिनके पास ग्लोबल वेरिएंट का देखने के लिए मिलता है, तो यहाँ पर आप लोग के लिए Miui 13.0.10.0 का एक न्यू अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर आप लोग चेक कर लो क्या आप लोग को ये अपडेट मिला है या फिर नहीं। और गाइज यहाँ पर अगर बात करूँ Mi 10 Lite की, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ ये डिवाइस Mi 10 Lite का ग्लोबल में Mi 10 Lite के नाम से मिलता है, लेकिन इंडिया में Mi 10i के नाम से कुछ ऐसे नाम देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर ग्लोबल में Miui 13 update लगभग अब सभी यूजर को मिल चुका है, जिनको नहीं मिला तो आप लोग चेक कर लो, यहाँ पर आज फिर से रिलीज किया गया है। लेकिन अब इंडिया में Mi 10i के लिए Miui 13 update बहुत ही जल्द रोल आउट होने वाला है। यहाँ पर कौन सा बिल्ड नंबर होगा वो तो Xiaomi के ऊपर डिपेंड करता है, बट आप लोग को अप्रैल एंड तक Miui 13 का अपडेट Mi 10i में इंडिया में भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा, तो थोड़ा सा वेट करना। तो ये कुछ डिवाइस है जिनको आज इंडिया में अपडेट्स देखने के लिए मिले हैं। यार काफ़ी सारे डिवाइस को अपडेट्स देखने के लिए मिले हैं, तो अगर आपके पास इनमें से कोई भी डिवाइस आप लोग चेक करो, अपडेट आता है तो तुरंत डाउनलोड करके अपडेट करो, अगर नहीं मिलता है तो वेट करो, फिर से मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद है, वीडियो पसंद है फटाफट से इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो फटाफट से। नीचे जो लाल बटन है सब्सक्राइब लिखा है उसको प्रेस करके बाजू में घंटी का बटन है उसको ऑल पे पिक कर दें ताकि नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, अपडेट के बारे में तुरंत पता चलते रहेगा, अपडेट मिस नहीं होगा। TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो में इतना, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।